हेलो स्टूडेंट, मैंने सॉल्यूशन पीडीएफ बना के डाल दिया है। कुछ बच्चों का क्वेरी आ रहा है कि सर इस पीडीएफ में जो कैलकुलेशन है वो समझ नहीं आ रहा, तो उन दोनों चीज़ों को मैं समझा देता हूँ। पूरा एक बार क्वेश्चन समझ लेते हैं, उसके बाद मैं पीडीएफ से टैली करके बता दूंगा वन बाय वन। तो सर सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारे सामने, आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर वन, और ये जो क्वेश्चन था ये रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर का आया था, है ना। सारी चीज़ें ये बैलेंस शीट गिवन था, इसके अंदर कहता है कि फर्स्ट अप्रैल को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने फोरफिटेड कर लिए विच कॉल्स इन एरियर। तो सर आप यहाँ पे देखेंगे ना नोट्स में, तो calls in arrear preference share के ये 200 शेयर थे, तो इस 200 शेयर को फोरफीचर कर लिए, जो कि 200 शेयर और एक शेयर हमारा 100 का था, तो जो 20,000 हो गया। तो 20,000 को हमने फोरफीचर कर लिया और 90 रुपीज़ में आप मजे की बात है इसको री इशू भी कर दिया। तो आप क्या देखेंगे जो क्वेश्चंस हमने करा हुआ है, तो देखिए सबसे पहले हमने फोरफीचर किया है एंट्री में, आप देखेंगे मैं दोनों चीज़ों को कंपेयर कर लूँ। सबसे पहले देखिए फोरफीचर कर लिया 20,000 का, फिर हमने इसको बैंक से री इशू कर दिया और री इशू के बाद हमारा कैपिटल रिजर्व निकलता है। इन दोनों का कंपैरिजन करके वो चीज़ें मैंने यहाँ तीन एंट्री में कर दी है। चलिए आ जाते हैं आगे। इसके बाद आगे कहता है कि प्रेफरेंस शेयर 10% रिडीम करना है और सेल इन्वेस्टमेंट आपने नब्बे हज़ार रुपये का कर दिया, जबकि आप बैलेंस शीट में चेक करोगे तो इन्वेस्टमेंट एक दस का था, तो इस पर बीस हज़ार का नुकसान हो गया। तो जब इसके ऊपर बीस हज़ार का नुकसान हुआ तो उस नुकसान की एंट्री मैंने यहाँ पे दिखा दी है। कैसे दिखाया है आप देख लीजिए कि मैंने नब्बे हज़ार का बेचा, बीस का नुकसान, और ये इस तरीके से एंट्री हमारा हो गया। अब मुद्दे की बात आती है सर सरप्लस क्रिएट करना सीआरआर। तो सवाल में क्या कहता है कि सीआरआर जो आपको क्रिएट करना है, they decide sufficient minimum number of shares दो रुपये प्रीमियम पे कर देंगे और यूटिलाइज लिविंग एक लाख बीस हजार सीआरआर में रखने के बाद फिर हम करेंगे। हमें ना एक लाख बीस हजार सीआरआर में रखना है, उसके बाद जो बचेगा रिजर्व में रखना है, उसके बाद सीआरआर के लिए इस्तेमाल करेंगे, फिर आगे रहेगा। रिडेम्पशन रिक्वायर्ड आपका set off against security premium, repayment, redemption made full except share holder hundred share जो थे मिले ही नहीं, जिनको पैसे नहीं देने हैं। टू मंथ आफ्टर हमने बोनस डिक्लेयर किया, तो सबसे पहले दो महीने बाद बोनस डिक्लेयर किया तो दो महीने बाद की एंट्री नहीं करनी है आपको, आपको तो अभी की एंट्री करनी है, ठीक है ना। You are required so journal entry effect. तो सबसे पहले आ जाते हैं अब आंसर के ऊपर। आंसर के ऊपर सीआरआर की अगर बात करें तो मैंने नीचे वर्किंग नोट में आपको समझाया है कि हमें टोटल कितना पैसा सीआरआर में था। अगर ध्यान से देखिए तो पहले हमारे पास ये सारे पैसे हमारे पास टोटल तीन चालीस था, जिसमें से लॉस हुआ था आपको एसेट्स बेचने पे माइनस कर दिया और हमें कैपिटल रिजर्व जो फायदा हुआ था उसे ऐड कर दिया, तो टोटल मिला के ये हो गया। एक हमारा ये ऐड है और ये माइनस है, ठीक है ना, तो टोटल मिला के हमारा ये हो जाता है। अब आगे देखा जाए तो इसके बाद आगे देखा जाए तो हमारे पास स्टिल अभी जो बैलेंस अवेलेबल है ना, आप देखेंगे तो हमारे पास स्टिल बैलेंस अवेलेबल इसको माइनस करने के बाद ये बचा था, इसमें से एक बीस मिनिमम बैलेंस रख लिया, दो चौदह बचा, जिसमें से चालीस तो सर प्रीमियम का ही है, तो एक चौहत्तर सरप्लस बचा। तो प्रीमियम से तो हम प्रेफरेंस शेयर को रिडीम कर ही नहीं सकते, लॉ ही अलाउड नहीं करता, तो हमने ये वाला यूज किया। तो इसका मतलब तीन छब्बीस का हमें फ्रेश इशू करना पड़ेगा, जो कि हमने सीधा बत्तीस हजार छह सौ का फ्रेश इशू निकाल दिया यहाँ पे। और बोनस शेयर के लिए भी मैंने नीचे ऑल दो कैलकुलेशन कर दिया है, बोनस शेयर के लिए नीचे कैलकुलेशन के बस बोनस शेयर नंबर निकाल दिया, जरूरत नहीं है इसमें करने की। तो आगे चलते हैं, हम क्वेश्चन में देखते हैं कि हमने क्या एंट्री करा है, किस तरीके से पास किया है। तो आप एंट्री में आगे देखेंगे तो जो कह रखा था इसके ऊपर आ जाते हैं। तो हमने सीआरआर क्रिएट कर लिया क्योंकि 174 पड़ा हुआ था ना हमारे पास। तो देखिए 174 से मैंने यहाँ पे सीआरआर क्रिएट कर दिया। उसके बाद हमने क्या करा, प्रेफरेंस शेयर होल्डर नए फ्रेश इशू कर दिए मैंने बैंक से, और दो रुपए का सिक्योरिटी प्रीमियम था, तो बत्तीस छः सौ इंटू में दो रुपए, तो इसके हिसाब से ये प्रीमियम आ गया हमारा। इसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लिया और पेमेंट करते टाइम पे हमें याद आया कि सौ शेयर माइनस करने थे, तो ये सा, ये है फाइव थर्टी फोर, सौ शेयर के पैसे नहीं देने थे तो वो माइनस करके ये टोटल हमने दिखा दिया। मैं एक बार कैलकुलेट भी कर लेता हूँ, फाइव थर्टी फोर सौ शेयर और हमें एक सौ दस minus five lakh fifty thousand, thirty nine है ये, थर्टी नाइन है, ठीक है ना। तो ये आ गया हमारा। तो इस तरीके से प्रेफरेंस शेयर का रिडीम हो गया। और अगली एंट्री में हमने सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ कर दिया, जो कि खूब सारा पैसा पड़ा था फ्रेश इशू के भी। सर पचास कैसे करें, पहले के चालीस थे, फ्रेश इशू से भी पैसे आए थे कुछ, ये देखिए आपका बासठ हजार पाँच सौ, तो पचास के पचास राइट ऑफ कर दिया। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। इसके और में ही इसके दूसरा पार्ट आया था हमारा बहुत सिंपल सा बाय बैक। क्वेश्चन में क्या कहता है कि छह लाख शेयर हैं इक्विटी शेयर, कंपनी ने तीन लाख शेयर जनरल रिजर्व में और ये कुछ अमाउंट दे रखा है, डिसाइड बायबैक करना है दस हजार शेयर दस रुपए का बारह रुपए में बायबैक करना है। सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया गया था। तो इसी के बाद देखेंगे आप बायबैक के क्वेश्चंस को मैंने एंट्री करके दिखा दिया कि भाई हमें कितने करने थे, बारह रुपए में करने थे दस हजार शेयर, तो इस हिसाब से एक लाख बीस हजार की जरूरत है, बायबैक बैंक में डाल दिया और ये हमने ड्यू कर दिया और ये पेमेंट कर दिया। और जो भी हमारा सीआरआर बनाना था, हालांकि ये एंट्री में मैं भूल गया था तो सीआरआर मैंने बाद में बना के दिखा दिया, ये आपका पहले आ जाएगा चाहे बाद में भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो sir question number one done हो जाता है, समझ भी लिया हमने। तो जिन बच्चों को डाउट है वर्किंग नोट के हिसाब से हर एक क्वेश्चन का मैं आपको बताता जाऊंगा। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर वन का ही ना और पार्ट आ जाता है। सर और पार्ट वाले की अगर हम बात करें चलिए आइए और पार्ट में हम एक क्वेश्चन का एक वीडियो बना लेंगे ताकि आपको पूरा क्लियरिटी हो जाए, पांच वीडियो में खत्म हो जाएगा ये। अब क्वेश्चन जो पहला क्वेश्चन है ये टेन ईयर का क्वेश्चन कराया हुआ क्वेश्चन क्लास के अंदर है, बस अमाउंट डिजिट चेंज था, तो बस इसमें मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होगा। इसमें क्या था, कन्वर्जन था, आठ लाख डिबेंचर थे, आठ लाख को हमें एक सौ दो परसेंट पे रिडीम करना था, वही डिजिट था सेम, और हमें इसका ऑप्शन दिया गया कि भैया ये मिलेंगे, ये मिलेंगे, ये होल्डर ने कुछ ने ये ले लिया और कुछ ने ऐसे कर लिया, बस अमाउंट चेंज है। क्वेश्चन नंबर I think मैंने सिक्स कराया था, टेन ईयर का देखिएगा, रिडम्पशन का क्वेश्चन नंबर सिक्स करवाया था, आप वीडियो में जाके देखें आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगा, बहुत धीरे धीरे करवा रखा है। मैं इसके चलता हूँ सिर्फ पीडीएफ पे डायरेक्टली कि पीडीएफ में किस तरीके से हमने किया हुआ है। क्वेश्चन नंबर वन और ये रहा सर, देखिए जनरल एंट्री मैंने डायरेक्टली कर दिया यहाँ पे, वर्किंग नोट मैंने नहीं समझा कि करना चाहिए, तो क्योंकि कर रखा था तो ये पीडीएफ में आपको मिल जाएगा कि छः परसेंट डिबेंचर था, उसको रिडीम किया डिबेंचर होल्डर का, डिबेंचर होल्डर पाँच परसेंट सिक्योरिटी प्रीमियम पे कर दिया मैंने, और ये सारी की सारी एंट्री मैंने कर रखी है। तो इसमें कोई भी डाउट होता है तो आप बोलेंगे तो मैं मॉर्निंग में पेपर से पहले बता दूंगा आपको। वो सारा ऑप्शन मैंने यहाँ पे क्रिएट करके क्लियरली दिखाया हुआ है। बी पार्ट जो था ना वो टेन ईयर का एज it is question आया हुआ था, तो मैंने as it is ten year का ही आंसर डाल दिया है, आप देखेंगे तो टेन ईयर का एज it is answer डाल दिया, जिसको ज़्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, आपको समझना है और करना है। मैं फिर भी एक बार बी पार्ट समझा देता हूँ है क्या और कैसे करना था। सबसे पहले बी पार्ट के अंदर देखा जाए ना तो बी पार्ट में क्या कहता है सर, बी पार्ट में देखा जाए, बी पार्ट थोड़ा ट्रिकी आपको लग सकता है, वैसे क्लास में करवाया हुआ अगर आप देखोगे ना डिबेंचर वाले चैप्टर में तो मिल जाएगा। कहता है जी हमारे पास ना पचास हजार पाँच हजार डिबेंचर एक तारीख को, मैं टाइम लाइन बना देता हूँ यहाँ पे, है ना, टाइम लाइन बना देते हैं तो जल्दी समझ में आ जाए। सर पचास हजार डिबेंचर इस डेट पे था और ब्याज जो है बीच में देना है, हम एक जनवरी से लेके इकतीस दिसंबर का फॉलो करके चल रहे हैं। एक अप्रैल को पाँच सौ डिबेंचर हमने खरीद लिए, तो इसका मतलब यहाँ से यहाँ तक ब्याज पचास हजार पे देना है। इसके बाद ब्याज हमें किस पे देना है सर, पैंतालीस हजार पे देना है, ठीक है ना, पैंतालीस सौ पे, पचास हजार है, पाँच हजार है, पाँच हजार है, पैंतालीस सौ पे देना है, ठीक है, एक जीरो हटा देते हैं यहाँ से। मैं ब्याज बता रहा हूँ, बाकी जो कैंसिलेशन की एंट्री है वो मैंने कर रखा है, वहां पे आपको कैलकुलेशन में इजीली समझ में आ जाएगा। इसके बाद कहता है तीस दिसंबर और जनवरी को देंगे, the company maintain the redemption debenture account, maintain नहीं कर रही थी सिंकिंग फंड, तो सिंकिंग फंड का मतलब डीआरआर, तो अब हमें डीआरआर और सरप्लस में कर लेंगे। जैसे हम रिडीम कर रहे हैं तो उसका जो भी हमने देखा था ten percent, hundred percent, out of profit में क्या करते हैं हम हंड्रेड परसेंट ही कर लेते हैं, ठीक है ना।
The company purchase 500 debenture 95 का, एक अप्रैल को खरीद लिया, इमीडिएट कैंसिलेशन, एक अक्टूबर को फिर खरीद लिया कंपनी ने, एक अक्टूबर को फिर से कंपनी ने खरीद लिया, तो यहाँ से यहाँ तक ब्याज इस पे जाएगा और बाकी एक अक्टूबर के बाद हमारा सिर्फ चार हजार पे ब्याज जाएगा। जो मोटा मोटा मुझे समझाना था क्योंकि आप इतनी प्रैक्टिस कर चुके हो क्वेश्चन का, जो कि आपको क्लियर होगा। सॉल्यूशन मैंने डाल दिया, पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट का करना है, परचेज कैंसिलेशन का करना है। आप सॉल्यूशन में देख सकते हैं आपका सिंपल सा ब्याज कैलकुलेट किया हुआ है, पहले पचास हजार पे तीन महीने का, फिर आपका साठ हजार रुपये आ गया, जिसमें से हमने इस पे निकाल दिया एक्स इंटरेस्ट कम इंटरेस्ट के लिए, ठीक है ना। इंटरेस्ट की कैलकुलेशन के साथ साथ मैंने सरप्लस टू डीआरआर कर दिया, क्योंकि हमने कितने रिडीम करे थे, पचास और साठ, पचास और साठ पूरे हंड्रेड परसेंट भेज दिया। अब यहाँ पे डीआरआई बनाने की आवश्यकता नहीं है, क्वेश्चन ने सिर्फ सिंकिंग फंड बोला था, नहीं बनाया, बाकी हम मान लेंगे कि बनाया है, जिसको बनाना है वो बना सकता है पंद्रह परसेंट, ठीक है। ड्यू कर दिया, पेमेंट कर दिया, ड्यू कर दिया, पेमेंट कर दिया और इंटरेस्ट की एंट्री पूरी करी हुई है। तो होपफुली आपको फर्स्ट क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और फर्स्ट क्वेश्चन के बाद हम चलिए सेकंड क्वेश्चन पे भी चलेंगे इसी तरीके से।